नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने YouTube channel progress study point में। फ्रेंड्स, आज इस video में लेकर आए हैं हम आपके लिए MP NHM से रिलेटेड ANM और staff nurse के होने वाले एग्ज़ाम से रिलेटेड क्वेश्चन आंसर सीरीज़ का part 2। तो फ्रेंड्स, इस video में आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा आपसे कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, जिससे हमको और अच्छी मोटिवेशन मिलती रहे एक अच्छी वीडियो बनाने की, और अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी करें जिससे इस वीडियो का बेनिफिट और लोगों को भी मिल सके। ठीक है फ्रेंड्स, देर न करते हुए शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहला हमारा जो क्वेश्चन है वो ये है कि एड्स का मूल रूप क्या है, तो यानी कि एड्स का फुल फॉर्म क्या है। तो एड्स का फुल फॉर्म है एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम। ठीक है, ये एक ऐसी बीमारी डिजीज़ है जो कि वायरस के द्वारा होती है और ये हमारे बॉडी के टी सेल्स यानी कि आपके प्रतिरक्षा तंत्र को ख़त्म कर देती है, जिसके वजह से आपको जो भी बीमारियां होती हैं वो ठीक नहीं होती और जल्दी से और भी दूसरी बीमारियां बॉडी को कमज़ोर करती जाती हैं। ओके, तो इसका फुल फॉर्म क्या है, acquired immuno deficiency syndrome. Okay, and next हमारा है रक्त यानी ब्लड का पीएच कितना होता है, यानी आपका पीएच वैल्यू कितना होता है। तो इसका पीएच वैल्यू होता है 7.3 से 7.4। ओके, एंड नेक्स्ट हमारा है ब्रोंकाइटिस में श्वसन क्रिया की दर कितनी होती है। ये होती है आपकी 40 से 50 बार प्रति मिनट, यानी एक मिनट में 40 से 50 टाइम्स एक श्वसन क्रिया होती है। ओके, ब्रोंकाइटिस में क्या होता है फ्रेंड्स, जो आपकी सांस नली होती है तो उसमें सूजन आ जाती है और उसकी वजह से हमें बहुत बेचैनी होती है और सांस लेने में दिक्कत होती है। और नेक्स्ट हमारा है सामान्य रक्तचाप कितना होता है, यानी किसी व्यक्ति का एक ह्यूमन बॉडी का जो सामान्य एक नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होता है, तो 120/80 mmHg होता है। Hg क्या होता है, पारा होता है यानी मरकरी होता है। ठीक है, वो 120/80 mmHg। और नेक्स्ट हमारा है कौन सी औषधियाँ आमाशयी अम्लीयता को घटाती हैं। तो आपके जो आमाशय में अम्लीयता यानी पेट में जो एसिडिटी बनती है उसको कौन सी औषधियाँ, कौन सी दवाइयाँ कम करती हैं, तो वो दवाइयाँ एंटासिड्स होती हैं जो कि एंटासिड्स होती हैं जो कि कम करती हैं। जैसे डाइजीन है, ये भी एक प्रकार का एंटासिड है और ये हमारे पेट की अम्लीयता यानी एसिडिटी को कम करती है। ओके, और नेक्स्ट हमारा है क्षय रोग किसके द्वारा होता है, यानी कि टीबी ट्यूबरक्लोसिस किसके द्वारा होता है। ये डिजीज़ एक बैक्टीरिया के द्वारा होती है और इसका नाम है माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस। ओके, और इससे बचाव के लिए वैक्सीन दी जाती है बीसीजी यानी बैसिलस कैलेमिटी ग्यूरेन, और जो कि बच्चे को जन्म के समय दी जाती है। और नेक्स्ट, और इसके लिए कई प्रोग्राम्स भी चलाए जा रहे हैं। और आपने सुना होगा डॉट्स, ठीक है, डॉट्स भी इसकी रोकथाम के लिए चलाया जाता है गवर्नमेंट द्वारा। और इसका फुल फॉर्म क्या होता है डॉट्स का? डॉट्स का फुल फॉर्म होता है direct observe short treatment. Okay, DOTS, direct observe short treatment. और नेक्स्ट हमारा है नेत्र श्लेष्मा शोथ को क्या कहते हैं? ये कंजक्टिवाइटिस होती है। दोस्तों आपने देखा होगा कि विशेषकर गर्मियों या बरसात के सीज़न में आँखों में सूजन आ जाती है हल्की सी, और उसके आपकी आंखें बिल्कुल रेड हो जाती हैं और उसमें जलन होती है और पेन होता है। तो क्या होती है इस प्रॉब्लम को क्या बोलते हैं? कंजक्टिवाइटिस। नेत्र श्लेष्मा शोथ को कंजक्टिवाइटिस कहते हैं। नेक्स्ट हमारा है रतौंधी से बचाव के लिए किस विटामिन की आवश्यकता होती है? तो रतौंधी से बचाव के लिए विटामिन ए की आवश्यकता होती है। ओके, और विटामिन ए का अच्छा स्रोत माना जाता है गाजर यानी कैरेट्स, और हमारे और जो आम होता है उसमें भी विटामिन ए पाया जाता है। और नेक्स्ट हमारा है वो रोग जो जन्म से होता है उसे क्या कहते हैं? वो डिजीज जो बीमारी आपको जन्म से होती है वो क्या होता है? एक मेडिकल टर्मिनोलॉजी में उसे टॉर्च कहते हैं, TORCH, torch. Okay, next है हमारा एनाल्जेसिक दवाइयाँ किस काम आती हैं? तो एनाल्जेसिक दवाइयाँ दर्द के काम में आती है। दर्द को ख़त्म करने के लिए जो आपको मेडिसिन दी जाती हैं उनका टाइप क्या होता है? वो होता है एनाल्जेसिक। ओके, और नेक्स्ट हमारा है अर्ध त्वचा द्वारा त्वचा के नीचे स्थित ऊतकों में कौन सा इंजेक्शन दिया जाता है? तो दिया जाता है सबक्यूटेनियस। अर्ध त्वचा द्वारा त्वचा के नीचे स्थित ऊतकों में कौन सा इंजेक्शन दिया जाता है? सबक्यूटेनियस। और नेक्स्ट हमारा है ओडी का क्या अर्थ है? तो ओडी का अर्थ है दिन में एक बार, यानी जो मेडिसिन एक दिन में एक बार ली जाती है तो डॉक्टर अपने प्रिस्क्रिप्शन में लिखते हैं मेडिसिन के सामने ओडी, तो ओडी का मतलब है दिन में एक बार इसको लेना है। और नेक्स्ट हमारा है बीडी। बीडी BD होता है 2 बार यानी 2 टाइम्स, ठीक है। और फिर उसके आगे क्या है, QID। QID का है 4 बार, यानी कि आपको दिन में एक बार यानी OD और BD यानी 2 टाइम्स और QID यानी 4 टाइम्स, यानी वो एक बार, 2 बार और 4 बार OD, BD और QID। ठीक है फ्रेंड्स, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आएगा और अगर आपको अच्छा लगे तो इसको प्लीज़ लाइक ज़रूर करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें, जिससे कि उनको भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। और नेक्स्ट हमारा है, गर्म भाप सांस द्वारा दी जाती है उसे क्या कहते हैं? तो गर्म भाप सांस द्वारा दी जाती है उसको कहते हैं स्टीम इनहेलेशन। स्टीम इनहेलेशन कहते हैं जब गर्म भाप सांस द्वारा दी जाती है। और नेक्स्ट हमारा है, जन्म के समय बच्चे का सिर का परिमाप छाती के यानी चेस्ट के परिमाप से कितना ज़्यादा होता है? तो क्या कितना ज़्यादा होता है? वो 2 सेंटीमीटर ज़्यादा होता है, ठीक है। और नेक्स्ट हमारा है, खसरा का टीका किस महीने में दिया जाता है? तो खसरा का टीका दिया जाता है 9 महीने में, यानी खसरा यानी कि खसरा को क्या बोलते हैं, मीजल्स, मीजल्स बोलते हैं। और ये जब बच्चा जब 9 महीने का हो जाता है या 9 महीने के बाद आप उसको खसरे से बचाव के लिए मीजल्स का वैक्सीन दिया जाता है। ओके, और नेक्स्ट हमारा है ORS कब दिया जाता है? तो ORS दिया जाता है डिहाइड्रेशन में, यानी कि किसी बच्चे को अगर डायरिया हो जाता है और उसका जो बॉडी का फ्लूइड है वो बॉडी से निकल जाता है, तो उसको कमी को पूरा करने के लिए और उसको फ्लूइड की रिकवरी करने के लिए ORS दिया जाता है। और फ्रेंड्स, ORS का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ORS का फुल फॉर्म होता है oral rehydration salts, oral rehydration salts. और नेक्स्ट हमारा है, टॉयलेट ट्रेनिंग किस वर्ष के बच्चों को सिखाया जाता है? तो टॉयलेट ट्रेनिंग जब कोई बच्चा 1 वर्ष का हो जाता है तो उसको टॉयलेट ट्रेनिंग देनी चाहिए। और नेक्स्ट हमारा है, बालक घुटने के बल कब चलना शुरू करता है? तो बालक घुटने के बल चलना 28 सप्ताह में शुरू करता है। एक बच्चा जब 28 सप्ताह का हो जाता है तो वो घुटने के बल चलना शुरू करता है। तो फ्रेंड्स, ये हमारा जो क्वेश्चन आंसर सीरीज़ का मैंने स्टार्ट करी है आपके MP NHM के होने वाले एग्ज़ाम ANM और staff nurse का, तो उसका इस सीरीज़ का एक पार्ट 2 वीडियो है और आगे भी मैं ऐसी ही वीडियो अपलोड करता रहूँगा और जिससे कि आपकी अच्छी तैयारी हो सके। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर करें और अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को प्रेस करें, तभी आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन मिल पाएगी। तो दोस्तों, thank you so much for watching my video और वेट करिए हमारे तीसरे पार्ट वीडियो का और तब तक देखते रहिए हमारा channel progress study point. Thank you so much.